गूगल और माइक्रोसॉफ्ट हमेशा आपस में लड़ते रहते हैं और कभी-कभी इस लड़ाई में Facebook भी घुस जाता है। लेकिन एक बड़ी मज़ेदार चीज़ है जिसका नाम है Typescript, जो बनाया माइक्रोसॉफ्ट ने और बढ़ाया गूगल ने और अपनाया Facebook ने भी। ऐसा क्या है Typescript में कि ये हर बड़ी कंपनी को तोड़ता नहीं जोड़ता है? आइए समझते हैं Typescript की कहानी। इस कहानी को समझने के लिए ज़रूरी है कि हम समझें कि माइक्रोसॉफ्ट ने 2012 में Typescript बनाया क्यों? Typescript का नाम Typescript क्यों पड़ा? क्योंकि जावास्क्रिप्ट में टाइप्स नहीं होते। तो आप बोलोगे टाइप्स नहीं होते का क्या मतलब है? इसका सिंपल सा मतलब ऐसे समझ सकते हैं कि वो डायनेमिकली टाइप्ड लैंग्वेज है। इसका ये मतलब होता है कि जब आप एक वेरिएबल को डिक्लेयर करते हो जावास्क्रिप्ट में तो उसका टाइप आप उसको असाइन नहीं करते हो, कंपाइलर उसको असाइन करता है। जब आप बोलते हो var a equals three, compiler बोलता है कि ये नंबर टाइप है वेरिएबल और आप वो वेरिएबल का टाइप असाइन नहीं कर रहे हो। इसका फायदा क्या होता है? इसका फायदा ये होता है कि आपको बहुत सारा कोड नहीं लिखना पड़ता है, क्योंकि अगर आप इस चीज को जावा में देखोगे तो आपको असाइन करना पड़ेगा कि ये इंटीजर टाइप वैल्यू है या स्ट्रिंग टाइप वैल्यू है, क्या टाइप है इस वैल्यू का। देखो होता क्या है कि जावास्क्रिप्ट जो है ना, पहले बहुत वाइडली यूज्ड लैंग्वेज नहीं था। आज से आठ दस पंद्रह साल पहले जावास्क्रिप्ट इतना ज़्यादा यूज नहीं होता था। फिर क्या हुआ, फिर सिंगल पेज एप्लीकेशंस आए। सिंगल पेज एप्लीकेशंस क्या होते हैं, आज के जितने आप वेब एप्लीकेशन देखोगे उसमें सारा का सारा जावास्क्रिप्ट कोड को पहले फ्रंट एंड पे ले आया जाता है और उसके बाद जब आप उस पर क्लिक करते हो तो पेज बहुत तेजी से चेंज हो जाता है, सिर्फ डेटा सर्वर से फेच किया जाता है। इसको समझने के लिए आप मेरे MERN स्टैक का वीडियो भी देख सकते हो। होता क्या है, जब आप क्लिक करते हो दूसरा पेज आता है, जब आप क्लिक करते हो दूसरा आइटम आता है, कंपोनेंट आता है, तो ये पूरा का पूरा जो ऐप है उसको आप सिंगल पेज ऐप कहते हो। इससे क्या हुआ, इससे ये हुआ कि बहुत सारा लॉजिक क्लाइंट साइड यानी कि फ्रंट एंड साइड यानी कि ब्राउजर साइड पे लिखा जाने लगा। और इसी कारण मैं कहता हूं कि पिछले दस सालों में Front-end developers की डिमांड बहुत बढ़ गई। पर इसका एक साइड इफेक्ट भी हुआ, जब आप ज्यादा कोड लिखते हो तो ज्यादा गलतियां भी करते हो और इन्हीं गलतियों से बचने के लिए लैंग्वेजेस में कुछ फीचर्स बनाए जाते हैं जिससे आप उन गलतियों को कंपाइल करते टाइम ही पकड़ लो। कंपाइल करते टाइम का मतलब क्या होता है कि आप जब प्रोग्राम को कंपाइल कर रहे हो, जब कंपाइलर उसको रन कर रहा है तभी वो गलतियों को पकड़ ले। तो इसीलिए बहुत सारे लैंग्वेजेस में कंपाइल चेक्स बहुत स्ट्रांग होते हैं। जावास्क्रिप्ट को कभी भी जब बनाया गया था कभी भी इतना स्ट्रांग बनाया नहीं गया था। जावास्क्रिप्ट को ऐसा बनाया गया था कि चल जाए, और चल जाए तो बढ़िया, सारे के सारे चेक्स जो होते थे वो रन टाइम होते थे। रन टाइम का क्या मतलब होता है कि जब यूजर यूज कर रहा है तब उसके चेक्स आपको पता चल रहे हैं और तब गलतियां बाहर आ रही हैं। बहुत ही माइन्यूट सी चीज़ है, बट समझना बहुत ज़रूरी है कि जब आप बड़ा प्रोग्राम लिखते हो, जब आप कई हज़ार लाखों लाइंस के कोड लिखना शुरू कर देते हो, तो आप ये अफोर्ड नहीं कर सकते हो कि आप पूरा का पूरा प्रोग्राम चला कर देखो। जैसे जीमेल सोचो, जीमेल एक वेब ऐप है, कितना कॉम्प्लेक्स है, कितने सारे स्क्रीन्स हैं, कितना सारा कुछ है। तो आप हर कुछ हर बार चला चला कर देखोगे, हर यूज केस चला कर देखोगे, ये बहुत मुश्किल है। और अगर आपको कोड में कुछ चेंज करना पड़ गया, जिसको कहते हैं कोड को रिफैक्टर करना पड़ गया, तब तो आपकी हालत ही खराब हो जाएगी। आपको वो कॉन्फिडेंस ही नहीं आएगा कि अगर मैं इस फंक्शन को यहाँ से वहाँ कर लूँ, इसको ऐसे चेंज कर दूँ, इसको वैसे चेंज कर दूँ, तो क्या मेरा कोड सेंस बना रहा है कि नहीं। क्यों? क्योंकि आपका कंपाइलर जावास्क्रिप्ट में आपको वो मदद नहीं दे पाएगा। इसलिए माइक्रोसॉफ्ट की एक टीम थी, जिस टीम ने सी शार्प बनाया था, उसी टीम ने Typescript बनाया। और 2012 में जब Typescript बनाया तो उन्होंने बहुत सारे इन समस्याओं को दूर करने की कोशिश की। कुछ बहुत प्यारे फीचर्स बनाए। उनको पता था कि एकदम से डेवलपर्स जावास्क्रिप्ट छोड़ के Typescript लिखना नहीं शुरू करेंगे, तो उन्होंने एक ऑप्शनल टाइपिंग बनाया। इसका क्या मतलब होता है कि आप जहां जहां चाहो वहां वहां Typescript यूज करो, जहां नहीं चाहो वहां मत यूज करो, ताकि आप धीरे धीरे आपका जो बड़ा सा कोड बेस है, समंदर है कोड का, उसको आप दोबारा से पूरा लिखना एक बार में तो चाहोगे नहीं, तो धीरे धीरे करके आप Typescript अडॉप्ट कर सको। रुको रुको एक सेकेंड, मजा आता है सारे वीडियोस देखने में, लेकिन तुम सब्सक्राइब करना मत भूल जाना, लाइक करना मत भूल जाना, क्योंकि वो जरूरी है यूट्यूब को बताना कि तुम्हें ऐसे और वीडियोस देखने हैं। दूसरा एक और क्या फायदा होता है, जब स्टैटिक टाइपिंग होती है, Typescript में स्टैटिक टाइपिंग होती है, इसका मतलब क्या होता है कि जब आप कंपाइल कर रहे हो तभी टाइप्स चेक हो जाते हैं कि अरे यार ये टाइप सही है कि नहीं। अगर मैंने किसी वेरिएबल को डिक्लेयर किया है एज अ नंबर, तो मैं उसको बाद में स्ट्रिंग नहीं असाइन कर सकता हूं। अगर मैंने बोला वेर नम इक्वल्स थ्री, तो मैं उसको बाद में num इक्वल्स Tanay Pratap नहीं कर सकता, क्योंकि वो गलत है। आपने बोला था ये जो वेर नम है वो इंटीजर टाइप का है, टाइप Typescript में आप ऐसा करते हो। तो इससे एक और फायदा होता है, अब जो आपका कंपाइलर है वो आपके कोड को समझ पाता है, अच्छे समझ पाता है कि ये है, इसका ये वैल्यू है, इसका ये टाइप है। तो वो क्या करता है, वो आपको कोड कंप्लीशन में हेल्प कर पाता है। आपका जो आईडीई है, आईडीई होता है ना, विजुअल स्टूडियो कोड, जेटब्रेन्स, तो आपका जो आईडीई होता है उसको भी कोड समझ में आता है, तो वो आपको कोड कंप्लीशन में हेल्प कर पाता है, कोड रिफैक्टर में हेल्प कर पाता है, errors early on find out करने में हेल्प कर पाता है। तो बहुत सारे फीचर्स आपके लिए अनलॉक हो जाते हैं और इन फीचर्स को हम कहते हैं डेवलपर एक्सपीरियंस, डीएक्स। ये बहुत मायने रखता है जब आप छोटा छोटे से प्रोग्रामर हो, अकेले बैठ के कोड कर रहे हो, आपको आपका सारा कोड पता है, तब तो कोई दिक्कत नहीं है, आप अकेले ही इंसान हो जिसने कोड किया है और किसी ने कुछ भी नहीं किया है। लेकिन जब आप एक बड़े टीम में काम करो, जैसे जब मैं माइक्रोसॉफ्ट टीम्स में काम करता था, 400 लोगों की टीम थी, इतना बड़ा कोड बेस था, मुझे कुछ आइडिया ही नहीं है कि सारा कोड कहाँ है, क्या है, नहीं है। उस समय ये टाइप इंफॉर्मेशन बहुत हेल्प करता है इन सब चीज़ों में, कंप्लीशन में हेल्प करता है, रिफैक्टर में हेल्प करता है, इवन डॉक्यूमेंटेशन, क्योंकि जब आप कोड टाइप के साथ पढ़ते हो तो आपको समझ में आता है कि अच्छा ये कोड में क्या-क्या हो रहा है। विदाउट टाइप आपको बहुत सारे अटकलें लगाने पड़ती है, याद रखना पड़ता है। तो जो भी स्केल पे कोड लिख रहा है, जिसके पास भी एक बहुत बड़ा कोड बेस है और जो लाइब्रेरीज लिख रहे हैं, क्योंकि लाइब्रेरीज भी बहुत बार यूज होती हैं, तो इन सब ने इसको अडॉप्ट करना शुरू किया। अडॉप्शन बहुत स्लो हुआ, बहुत लोगों को बहुत पसंद नहीं था Typescript. 2012 में जब ये आया तो सबसे पहले गूगल ने इसको अडॉप्ट किया। क्यों गूगल ने अडॉप्ट किया? क्योंकि गूगल बहुत बड़ी वेब कंपनी है। शायद हम ये एक्सेप्ट करना नहीं चाहते हैं, बट आप देखो गूगल का जो पूरा जी सूट है, है ना, सब कुछ तो ब्राउजर पे ही है। जी सूट का तो डेस्कटॉप ऐप भी ब्राउजर को ही रैप करता है। तो गूगल को तो पता है कि भाई बड़ी समस्याएँ हैं जावास्क्रिप्ट में और उनका इंटरनल बहुत सारा चल रहा था काम। उन्होंने कहा देखो हम तो Typescript पे मूव कर रहे हैं, और एंगुलर में भी Typescript का फर्स्ट क्लास सपोर्ट आया। उसके बाद ग्रेजुअली धीरे धीरे 2012 से 2015 2016 तक ऐसा हो गया था कि हर बड़ा प्रोजेक्ट Typescript में लिखा जा रहा है बड़ी कंपनीज के अंदर। 18-19 आते आते तो हालत ये हो गई कि हर लाइब्रेरी Typescript में मूव कर चुकी थी। हर लाइब्रेरी, इवन जो Facebook के पास भी एक ऐसा ही टाइप लैंग्वेज था जावास्क्रिप्ट के लिए, सुपर सेट लैंग्वेज, उसका नाम था फ्लो। तो Facebook ने बहुत ट्राई किया फ्लो को पुश करने का। पहले रिएक्ट का जो पूरा कोड बेस था वो फ्लो में था, ग्राफक्यूएल का काफ़ी सारा पीस जावास्क्रिप्ट और काफ़ी सारा पीस फ्लो में था। उसके बाद ये सारे बड़े बड़े लाइब्रेरीज Typescript में मूव हुए, जितने छोटे बड़े जितने नए लाइब्रेरीज लिखे गए सारे के सारे Typescript में लिखे गए। और आज के टाइम पर मैं यहाँ तक कह सकता हूँ कि जो भी कोई प्रोडक्शन कोड लिखता है, छोटा हो या बड़ा, वो Typescript ज़रूर यूज़ करता है, क्योंकि बहुत ज़्यादा फायदे हैं ना, और बहुत सारे बग्स पकड़े जा सकते हैं आपके अगर आप Typescript यूज़ करते हो तो। कई सारे सर्वे में यहाँ तक पाया गया है कि बग 30 टू 50% रिड्यूस हो जाते हैं टाइप बग्स अगर आप Typescript यूज़ करने लगते हो तो। पर ऐसा नहीं है कि लोगों को Typescript बिल्कुल से पसंद आ गया, कई सारी कंट्रोवर्सीज हुई हैं Typescript की और अभी भी होती रहती है। कुछ दिन पहले मैंने ये ट्वीट देखा, बड़ा ही मजेदार ट्वीट था। ये ट्वीट जो है ये रूबी ऑन रेल्स के क्रिएटर का है। ये काफी ज्यादा भड़काऊ चीजें लिखते हैं और इन्होंने लिखा कि Typescript जो है उसने सारा का सारा मजा जो है जावास्क्रिप्ट लिखने का वो छीन लिया, और इस पे काफी विवाद हुआ। और इस पे जो ये दूसरा ट्वीट मैं देख रहा हूँ, कोट ट्वीट जो है, ये बहुत सही बात कह रही है कि जब आप कुछ बड़ा लिखने जाते हो तो आपको टाइप की बहुत ज़रूरत पड़ जाती है, और उस समय अगर आप ऐसे स्ट्रॉन्ग ओपिनियंस रखोगे कि नहीं मैं तो जिससे मुझे आता है सबको इतना आना चाहिए, तो आप स्केल पर सॉफ्टवेयर नहीं लिख पाओगे। परेशानी ये होगी कि हर डेवलपर को उतना सब कुछ समझ में आना चाहिए। और जावास्क्रिप्ट के साथ तो एक और बड़ी दिक्कत है। दिक्कत क्या है कि जावास्क्रिप्ट में बहुत सारे गॉचास हैं, बहुत जगह आपको नहीं पता होता है और आप गलती कर देते हैं। तो Typescript आपको ऐसी गलतियां करने से रोकता है। और लोग क्या बोलते हैं कि Typescript सीखना बहुत मुश्किल है। सच बात है, Typescript सीखना मुश्किल है क्योंकि डायनेमिक टाइपिंग वाले लैंग्वेजेस जावास्क्रिप्ट, पाइथन ये आपके लिए आसान होता है, और स्टैटिक टाइपिंग में आपको स्टैटिक टाइप समझने पड़ते हैं और भी बहुत सारी चीज़ें समझनी पड़ती है। तो ये सच है कि लर्निंग कर्व टफ है, इसलिए मैं आपको ये बोलूँगा कि पहले आप जावास्क्रिप्ट सीखो, उसमें आप अपनी पहली जॉब ले लो शांति से, लेकिन उसके बाद Typescript जरूर सीख लेना। और भी कई सारी कंट्रोवर्सीज हुई हैं, जैसे कि लोग कहते हैं कि यार Typescript में एक एडिशनल बिल्ड स्टेप लगाना पड़ता है। इसका क्या मतलब होता है, जावास्क्रिप्ट जो होता है ना, आप वो डायरेक्टली ब्राउजर में चला सकते हो, उसके लिए आपको कुछ भी और करने की जरूरत नहीं है। लेकिन Typescript में आपको कंपाइल करके एक जावास्क्रिप्ट फाइल निकालनी पड़ती है और उस फाइल को ही आप चला सकते हो। तो आपके ऊपर एक कंपाइलेशन स्टेप और एड ऑन हो गया आपके डेवलपमेंट वर्कफ्लो में।
मुझे लगता है कि ये वाला जो कंट्रोवर्सी है बहुत ही वाहियात और बेबुनियाद कंट्रोवर्सी है, क्योंकि आज के समय में अगर आप कोई ऐप बना रहे हो तो उसमें एक बिल्ड स्टेप तो होता ही है जिसमें आप सारे के सारे कोड को प्रोडक्शन मोड पे डालते हो, मिनिफाई करते हो, उसको बहुत सारे स्टेप्स करते हो। तो यार अगर इतने स्टेप्स कर ही रहे हो तो उसमें Typescript का एक और स्टेप लगाना कितनी बड़ी बात है। तो ये जो पूरा का पूरा कंट्रोवर्सी लोग करते कि यार जावा स्क्रिप्ट का जो ओरिजिनल मतलब था, जो मज़ा था, वो ख़त्म हो रहा है, ये थोड़ा थोड़ा स्नूटिश, थोड़ा एलिटिस्ट साउंड करता है। इन चक्करों में जॉब लेने के बाद मेरा मानना है आपको नहीं फंसना चाहिए। अननेसेसरी एक बिना मतलब के कैंप में जाके बैठने का फ़ायदा नहीं है। उस कैंप में रहिए जो प्रोडक्शन पे कोड लिख रहा है और जहां आपको जॉब मिलना आसान होगा। Typescript सीख लीजिए, इसके कई फायदे हैं। जाते जाते कमेंट में मुझे बताते जाना कि क्या तुम Typescript सीख रहे हो या कब सीखने का प्लान है, और क्या Typescript पे थोड़े डीप डाइव वीडियोस भी तुम्हें अच्छे लगेंगे या नहीं।